जय यीशु की। इस बाइबल के अध्ययन में आप सबका स्वागत है और हम आशा करते हैं, विश्वास करते हैं कि जब आप ऑनलाइन इस परमेश्वर के वचनों को सुनेंगे भंडारीपन के विषय में, तो आप पूरे ध्यान को लगाएँगे, क्योंकि प्रभु का वचन कहता है कि विश्वास सुनने से आता है। तो आप जितना ध्यान देंगे उसके अनुसार आपके अंदर में विश्वास आएगा, ताकि ये परमेश्वर का जो जीवित वचन है, जो सामर्थी वचन है, ये आपके जीवन में तीस गुना नहीं, साठ गुना नहीं, बल्कि सौ गुना फल को लेके आ सके। आमीन। हम भंडारीपन के विषय में सीख रहे हैं तीन हफ्तों से। पास्टर सुधीर सावले इस विषय में हमें सिखा रहे हैं। आज हम उसके अगले भाग को देखेंगे। हम जानेंगे कि भंडारी कौन है और क्या भंडारीपन में थोड़ा सा है। हम एक रूपरेखा को आपको बताएँगे और हम पहले दो वचन को देखेंगे। पहला कुरिन्थियों चार अध्याय का एक और दो वचन, पहला पतरस चार अध्याय का दस वचन। इन दो वचन के अनुसार हम देखेंगे पतरस यीशु के समय में था, यीशु की सेवकाई में था। पौलुस का जन्म तो हो चुका था, लेकिन जब यीशु मसीह उठा लिए गए, पवित्र आत्मा पेंतेकोस्त के दिन में आ गया, उसके बाद से हम पौलुस की चर्चा को, उस समय वो शाऊल है, चर्चा को सुनते थे। अर्थात पौलुस ने जो कुरिन्थियों को लिखा है चर्च, ये मसीह की देह को लेटर्स लिखे गए हैं, इसलिए ये मेरे और आपके ऊपर में लागू होता है। तो मुझे और आपको इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। बाइबल कह रही है पहला कुरिन्थियों चार अध्याय का एक और दो वचन, मनुष्य हमें परमेश्वर के सेवक और परमेश्वर के भेदों के भंडारी समझें। तो मैं प्रभु, प्रभु का वचन क्या कह रहा है, फिर यहाँ भंडारी में यह बात देखी जाती है कि वह विश्वास योग्य हो। तो जितने प्रभु में लोग हैं जिनका नया जन्म हो चुका है, जो उद्धार को प्राप्त कर चुके हैं, जो यीशु के लहू से धुल चुके हैं, जिन्होंने यीशु मसीह को अपना प्रभु उद्धारकर्ता स्वीकार किया है, जो पवित्र आत्मा से भर चुके हैं, जिनकी बबुलाहट आ चुकी है, जो सेवा करने लगे हैं, हर एक वो व्यक्ति जो यीशु के नाम को लेता है वो भंडारी है। आपको ये बात पता हो या ना पता हो, लेकिन आप एक भंडारी हैं। और बाइबल कह रही है मनुष्य हमें मसीह के सेवक और परमेश्वर के भेदों के भंडारी समझें। तो जो भंडारी है वो कैसा होना चाहिए, वो कैसा है? वो परमेश्वर का सेवक है। और यहाँ उसमें ये बात देखी जाती है कि वो विश्वास योग्य निकले। फिर पहला पतरस चार अध्याय का दस वचन कहता है, जिसको जो वरदान मिला है अर्थात हर एक विश्वास करने वाले को जो वरदान मिले हैं वह उससे परमेश्वर के नाना प्रकार के अनुग्रह के भले भंडारियों के समान एक दूसरे की सेवा में लगाए। यहाँ पर शब्द आया भले भंडारियों, अर्थात एक से ज़्यादा भंडारी हैं। इसका मतलब जितने विश्वास करने वाले हैं वो सब भंडारी हैं, और वो सब क्या हैं? सेवक हैं, मालिक नहीं हैं। और उन्हें जो भंडारीपन सौंपा गया है उन्हें एक दूसरे की सेवा में लगाना है, और उसमें ये बात देखी जाएगी कि वो विश्वास योग्य निकले और वो मसीह का सेवक हो। हम देखेंगे परमेश्वर के वचन के अनुसार में भंडारीपन जो होता है वो, वो मालिक नहीं है, वो स्वामी नहीं है। भंडारी एक सेवक है। भंडारी को सेवा करने तीन प्रकार के टैलेंट्स हैं, थ्री प्रकार के टी हैं, जिसका मतलब होता है टी फॉर टाइम है, समय है, टी फॉर टैलेंट है अर्थात कौशल है, और टी फॉर ट्रेजर है अर्थात धन संपत्ति है। इन तीन चीज़ों को हर एक विश्वास करने वालों को परमेश्वर ने सौंप दिया है। कोई भी विश्वासी ये नहीं कह सकता है कि मेरे पास समय नहीं है। यहाँ तक कि अन्य जाति का व्यक्ति भी हर एक को रोज 24 घंटे मिलते हैं। हर एक व्यक्ति के पास में तीन प्रकार के गिफ्ट होते हैं जो कि नेचुरल नैसर्गिक वरदान है, फिर वो कुछ लर्निंग, कुछ सीखने के द्वारा वरदानों को सीखता है, और कुछ आत्मिक वरदान होते हैं। ये नैस-, नैसर्गिक जो हैं और जो सीखने वाले हैं ये अन्य जातियों के पास में भी हैं, और विश्वास करने वाले आत्मिक दान को प्राप्त करते हैं, और अन्य जातियों के पास धार्मिक वरदान होते हैं, और धन संपत्ति भी सबके पास में है। तो परमेश्वर मालिक है। एक मनुष्य यथा जिसे विश्वासी कहते हैं, ये प्रभु का सेवक कहते हैं, वो मालिक नहीं है, परमेश्वर ही मालिक है। कैसे हम जानेंगे परमेश्वर मालिक है? तो बाइबल हमें सिखाती है। हम देखेंगे भजन संहिता से स्टार्ट करेंगे, हम भजन संहिता में जाएंगे, हम 24 अध्याय में जाएंगे, उसके पहले वचन को पढ़ेंगे। तो बाइबल कहती है पृथ्वी और जो कुछ उसमें है यहोवा ही का है। अर्थात पृथ्वी, पृथ्वी पे सारे मनुष्य जाति रह रही है, और जो कुछ उसमें है वो सब किसका है? परमेश्वर का। जगत और उसमें निवास करने वाले भी। बाइबल कहती है परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया, मतलब लोगों से ऐसा प्रेम किया, हर जाति धर्म कुल के लोग, भाषा के लोगों से, रंग रूप के लोगों से प्रेम किया, और उसमें निवास करने वाली, अर्थात लोगों की बात हो रही है, जगत और उसमें निवास करने वाले, सब कुछ परमेश्वर का है। तो भजन जो जैसे दाऊद ने लिखा हुआ है, ये वचन कहता है सब कुछ परमेश्वर का है। हम जाएंगे इसी के 50 अध्याय में जाएंगे, उसके 10 और 11 वचन को देखेंगे। तो बाइबल कहती है क्योंकि वन के सारे जीव जंतु सारे का मतलब सारे जीव जंतु जितने वन में हैं, हजारों पहाड़ियों के जानवर मेरे ही हैं। परमेश्वर का वचन कह रहा है जितने जीव जंतु हैं, जितने पहाड़ों पर चलने वाले जंतु हैं, वो सब परमेश्वर के हैं। पहाड़ों के सब पक्षियों को मैं जानता हूँ। मैं का मतलब परमेश्वर जानता है। पहाड़, पहाड़ों पर सब पक्षी, जितने पक्षी उड़ने वाले हैं और जितने पक्षी धरती पर चलने वाले, रेंगने वाले हैं, और जितने जल के अंदर रहने वाले हैं और मैदान पर चलने फिरने वाले जानवर मेरे ही हैं। प्रभु का वचन क्या सिखा रहा है, बता रहा है कि परमेश्वर ही मालिक है, मनुष्य मालिक नहीं है, मनुष्य सृष्टिकर्ता नहीं है। परमेश्वर ने उसको भंडारीपन सौंपा है। फिर हम जाएंगे भजन संहिता 104 में जाएंगे, उसके 24 वचन को देखेंगे तो बाइबल कहती है, यहोवा तेरे काम अनगिनत हैं, इन सब वस्तुओं को तूने बुद्धि से बनाया है। परमेश्वर ने सब कुछ बनाया है और पृथ्वी तेरी संपत्ति से परिपूर्ण है। उत्पत्ति एक अध्याय को देखेंगे तो बाइबल कहती है, एक अध्याय का कोई क्या कहता है, परमेश्वर ने आदि में स्वर्ग और पृथ्वी को बनाया, उसके बाद सारी सृष्टि की रचना करी। तो बाइबल हमें सिखा रही है भजन संहिता के द्वारा, उत्पत्ति के द्वारा और पुराने नियम की हम आखिरी किताबों में जाकर देखेंगे तो हग्गाई की पुस्तक इस प्रकार से कहती है, उसके दो अध्याय में आठ वचन में कहती है, चांदी तो मेरी है और सोना भी मेरा है, सेनाओं के यहोवा की यही वाणी है। मतलब चांदी और सोना अगर हम ले लें वो भी परमेश्वर का है, तो सब कुछ परमेश्वर का हो गया। तो परमेश्वर का वचन क्या सिखा रहा है, भंडारी जो है वो मालिक नहीं है, भंडारी वो सेवक है, वो सेवा करने वाला है, उसे परमेश्वर की धन संपत्ति सौंपी गई है। समय, कौशल्य और धन संपत्ति, तीन प्रकार के टी हैं जिसको हमने बताया। हर एक के पास में समय है, हर एक के पास में कौशल है, नैसर्गिक कौशल है, सीखने वाले कौशल हैं और आत्मिक कौशल हैं और धन संपत्ति है। कोई व्यक्ति ये नहीं कह सकता है कि मेरे पास कुछ कमी है, थोड़ा थोड़ा सबके पास में है, एक रुपए से कम किसी के पास नहीं होगा। सबसे छोटा एग्जाम्पल हमने लिया। कोई नहीं कह सकता है मेरे पास में एक भी कोई नैसर्गिक सीखने वाला दान वरदान नहीं है। कोई नहीं कह सकता मेरे पास एक सेकंड नहीं है, क्योंकि सबको 24 घंटे रोज मिलते हैं। तो परमेश्वर का वचन क्या कह रहा है, परमेश्वर मालिक है, हम विश्वास करने वाले हम मालिक नहीं हैं, हम स्वामी नहीं हैं, परमेश्वर स्वामी हैं, हम उसके भंडारी हैं। हमें भंडारीपन सौंपा गया है और जब सौंपा गया है तो धरती पर ये जीवन की विश्वास की यात्रा करते करते इस भंडारी में ये बात देखी जाएगी कि हम विश्वास योग्य निकले। हमें भले भंडारियों के समान इसको एक दूसरे की सेवकाई में लगाना है। आमीन। भंडारीपन की जो परिभाषा होती है वो इस प्रकार से होती है। भंडारी क्या होता है? देखभाल करने वाला। भंडारी कौन होता है? जिम्मेदारी को उठाने वाला, घराने को संभालने वाला, इसी को कहते हैं भंडारी। भंडारी मालिक नहीं है, स्वामी नहीं है, भंडारी एक सेवक है, वो देखभाल करने वाला है, परमेश्वर की देह का जिम्मेदारी को उठाने वाला है और घर का प्रबंध करने वाला है। अगर हम इसी चीज को, जो स्टीवार्ड जो शब्द है, भंडारी जो शब्द है, अगर इसी को हम यूनानी भाषा में जाकर अगर देखें, हम ग्रीक लैंग्वेज में देखें, तो भंडारी के शब्द क्या आता है? ओखोनोमोस, O I K O N O M O S, ओखोनोमोस। ओखो का मतलब होता है घर। जब एक व्यक्ति अन्य जाति से प्रभु के पास आता है, इफिसुस कहता है उसका परमेश्वर के घराने में जन्म हो चुका है। फिर नोमोस का मतलब होता है प्रबंध करने वाला, मैनेज करने वाला। भंडारी इंग्लिश में कहें इसे मैनेजर की तरह है, प्रबंध करने वाला है, वो ओनर नहीं है। ओनर तो परमेश्वर है, सब कुछ परमेश्वर का है, सब कुछ परमेश्वर ने उस मनुष्य को विश्वासी को दिया है। तो यूनानी भाषा के अनुसार भी मतलब क्या निकलता है ओखोनोमोस का? घर का प्रबंध करने वाला। परमेश्वर के घर का प्रबंध करने वाला कौन है? एक भंडारी है। और उस भंडारी में ये बात देखी जाती है वो विश्वासियों को। फिर हम देखते हैं परमेश्वर के वचन से जो मत्ती रचित सुसमाचार में लिखा हुआ है, 25 अध्याय में लिखा हुआ है, 14 वचन से लेकर 30 वचन के बीच में है। यही वचन हमके लूका के 19 अध्याय मिलता है, 11 से लेकर 27 वचन में। यहाँ पर बाइबल कहती है एक व्यक्ति है जो परदेश जाते समय अपने दासों को बुलाकर अपनी संपत्ति उनको सौंप देता है। किसी को 5 तोड़े मिलते हैं टैलेंट्स, किसी को 2 तोड़े मिलते हैं टैलेंट्स मिलते हैं, किसी को 1 मिलता है। और फिर वो कुछ समय के बाद में वो स्वामी, वो मालिक परदेश से लौट के आता है और 5 वाले से हिस्सा मांगता है। बाइबल कहती है, हम कुछ वचन पढ़ते हैं 25 अध्याय का, उसने एक को 5 तोड़े, दूसरे को 2 और तीसरे को 1, अर्थात हर एक को उसकी सामर्थ्य के अनुसार दे दिया। तब वो परदेश चला गया। तब जिसको 5 तोड़े मिले थे उसने तुरंत जाकर उससे लेन देन किया और 5 तोड़े और कमाए। बहुत दिनों के बाद उन दासों का स्वामी आकर उनसे लेखा लेने लगा। इसका मतलब हमारा स्वामी जो है, हमारा मालिक जो है यीशु मसीह, वो भी हमसे लेखा लेने वाला है। किस चीज का लेखा लेगा, किस चीज का अकाउंट लेगा? जो समय हमें दिया गया है, जो कौशल्य हमको दिए गए हैं, जो धन संपत्ति हमको सौंपी गई है, क्या हम इसको परमेश्वर के राज में लगा रहे हैं? क्या परमेश्वर के राज में इसका इस्तेमाल हो रहा है? इसका वो लेखा हमसे अवश्य लेगा। आमीन। जिसको 5 मिले थे उसने कहा कि मैंने 5 और कमाए हैं। अपने स्वामी को लाके उसने 10 को दिखाया। जिसको 2 मिले थे उसने 2 और लाके कहा कि मैंने ये क-, और कमाए हैं। एक वाले ने कुछ नहीं किया। हम सब इस जिक्र को जानते थे। अगर दो सब लोग कहते हैं, क्योंकि वचन कहता है यीशु मसीह का आना निकट है, यीशु मसीह का आना निकट होता जा रहा है।
बाइबल कह रही है अगर 2020 या 21 में यीशु मसीह का आना निकट था, तो मैं आपकी जान के लिए बताना चाहता हूं 2024 अगस्त खत्म हो चुका है, सितंबर चालू है। अब यीशु का आना और भी निकट हो चुका है। जब और भी निकट हो चुका है, यीशु स्वामी आने वाले हैं, तो समय का हम क्या कर रहे हैं? क्या समय का सदुपयोग करना हमने सीख लिया है? टैलेंट जो हमारे पास में है, क्या हम परमेश्वर की महिमा के लिए उसको इस्तेमाल कर रहे हैं? और जो धन संपत्ति हमको सौंपी गई है, हम उसका क्या कर रहे हैं? तो परमेश्वर हमसे अवश्य इसका हिसाब को मांगेगा, क्योंकि पहला पतरस के अनुसार में क्या है, हम एक भंडारी सेवक हैं, और पहला कुरिन्थियों के अनुसार क्या है कि हम विश्वास योग्य निकलना है। मतलब एक सेवक को जो मालिक नहीं है, अर्थात जैसे मैं अपने नाम को लूं, शरद कुमार अग्रवाल एक भंडारी है जो मालिक नहीं है, वो एक सेवक है, उसको कैसे निकलना पड़ेगा? विश्वास योग्य निकलना पड़ेगा। आमीन। अब हम इस विषय को इसलिए सीख रहे हैं, इसकी शिक्षा इसलिए दी जा रही है ताकि मसीह की जो देह है वो इस बात को जाने, क्योंकि एक भंडारी असफल हो गया है। एक भंडारी अपने आत्मिक जीवन की यात्रा में इस दौर को पूरा करते करते इस दौर में समय का सदुपयोग नहीं कर पाया, कौशल का इस्तेमाल नहीं कर पाया, धन संपत्ति को सही से इस्तेमाल नहीं कर पाया, तो वो असफल हो चुका है। तो परमेश्वर चाहता है भंडारी एक सफल भंडारी बन जाए, इसके वजह से ये विषय हमें सिखाया जा रहा है। फिर बाइबल के हिसाब से क्योंकि यीशु मसीह का आना निकट होता जा रहा है, यीशु का दूसरा आगमन होने वाला है, और जब दूसरा आगमन होगा तो विश्वासी तो उठाए जाएंगे, और फिर उसके बाद में एक समय के बाद में न्याय का होना है, और जब न्याय होगा उस समय में हर एक विश्वास करने वाले व्यक्ति को उसको अपना हिसाब देना पड़ेगा। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि भंडारी एक भला भंडारी बने, इसके लिए इस विषय की हमको शिक्षा दी जा रही है। पर शैतान नहीं चाहता है, पर शैतान नहीं चाहता है, पर शैतान नहीं चाहता है कि हम एक भले भंडारीपन की सच्चाई को जाने। इसलिए वो क्या करता है, हमको अज्ञानता में रखता है, और जिसका परिणाम क्या निकलता है कि हम अंधेरे में रहते हैं। क्योंकि जितनी ज़्यादा अज्ञानता हमारे पास में होगी परमेश्वर के वचन को लेकर, उतना ज़्यादा हम अंधकार में रहेंगे, और जितने ज़्यादा अंधकार में रहेंगे हम ज्योति में चल नहीं पाएंगे। जबकि प्रभु का वचन मेरे लिए आपके लिए क्या कह रहा है, कुलुस्सियों एक अध्याय अगर हम पढ़ते हैं, तेरह चौदह वचन पढ़ते हैं, तो बाइबल कहती है जितनों ने परमेश्वर पर विश्वास कर लिया है उन सबको परमेश्वर ने अंधकार के राज से निकालकर ज्योति के राज में ले आया है।
अब आपको ये मालूम होना चाहिए, आप ज्योति के राज में हैं, यीशु के राज में हैं। एक किंगडम ऑफ गॉड है, एक किंगडम ऑफ डार्कनेस है। परमेश्वर का ज्योति का राज है और एक अंधकार का राज है। आपको अंधकार के राज से निकाल लिया गया है, ज्योति के राज में प्रवेश हो चुका है। आप ज्योति के राज में हो। अब आपकी जीवन की यात्रा जो शुरू हो चुकी है और आपकी आखिरी श्वास तक जो होने वाली है वो ज्योति के राज में होने वाली है। इसलिए पहला पतरस क्या कह रहा है, दो अध्याय के नौ वचन में कहता है, अब ज्योति के गुणों को प्रकट करो। आमीन। ज्योति के गुणों को प्रकट करने हैं, क्योंकि याकूब कहता है एक अध्याय में कि वो ज्योतियों का पिता है, क्योंकि हर एक अच्छा दान, उत्तम वरदान ज्योतियों के पिता के पास ऊपर ही से आता है। इसलिए इस वचन की सच्चाई जाना है कि जितना हम इस वचन की सच्चाई को जान लेंगे, हम अज्ञानता में नहीं रहेंगे। जब अज्ञानता में नहीं रहेंगे तो हम अंधकार में नहीं चलेंगे। जब हम अंधकार में चलेंगे तो वो वचन पूरा होने पाएगा, मेरे लोग ज्ञान के न होने से नष्ट हो गए हैं। होशे चार अध्याय का छह वचन। अब क्या होगा, जब परमेश्वर के लोग ज्ञान परमेश्वर का मिलेगा, उस पर बुद्धि मिलेगी, उस पर समझ मिलेगी, उस पर जीवन में लागू करने लगेंगे, तो वही ज्ञान परमेश्वर का जो समझ और बुद्धि है, जो आशीष है, उनके जीवन में नाश को नहीं बल्कि आशीष को लेके आता चला जाएगा। आमीन। तो वो नाश नहीं होंगे बल्कि वो आशीर्वादित होते चले जाएँगे, क्योंकि परमेश्वर ने उनको इसलिए इस धरती पर रखा गया है। इसी वजह से इस विषय को सिखाया जा रहा है, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि हम एक भले भंडारी बने और भले भंडारी की सच्चाई को जाने। इसकी वजह से, क्योंकि एक सफल भंडारी ही सफल अगुवा हो सकता है। अगर हम भंडारीपन में सफल नहीं होते हैं, सक्सेस नहीं होते हैं, उत्तीर्ण नहीं होते हैं, तो हम एक अच्छे अगुवे भी नहीं बनने पाएँगे। अगुवा जो अगुवाई करता है, किसकी अगुवाई कर रहा है? मसीह के देह में, मसीह के राज में बढ़ने के लिए अगुवाई कर रहा है। तो एक सफल भंडारी ही सफल अगुवा हो सकता है। और अधिकार और जिम्मेदारी दोनों एक साथ जाते हैं। भंडारी क्या है? जिम्मेदारी को उठाने वाला। मसीह में हमें अधिकार दिए गए हैं, मसीह में हमें अधिकारों के साथ साथ सामर्थ्य दी गई है। इसलिए अधिकार एंड जिम्मेदारी, responsibility and authorities go together, एक साथ जाते हैं, गोज टुगेदर, अलग अलग नहीं चल सकते वो। इसलिए हमें एक साथ लेके चलना पड़ेगा। ये दोनों अलग अलग नहीं हैं, ये एक ही हैं। तो मैं समझता हूं कि ये आपको स्पष्ट हो रहा होगा। तो भंडारी देखभाल करने वाला है, भंडारी आ, घर का प्रबंध करने वाला है, जिम्मेदारी को उठाने वाला है और परिवार को संभालने वाला भी कह सकते हैं। एक दिन में 24 घंटे होते हैं, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं और एक दिन में 24 घंटे होते हैं। जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो आप पाएँगे छियासी हजार चार सौ सेकंड रोज एक व्यक्ति के जीवन में आ रहे हैं। जैसे ही रात के 12 बजते हैं उसके अकाउंट में, आत्मिक अकाउंट में ये समय का खाता ज-, खुल जाता है और छियासी हजार चार सौ सेकंड जुड़ जाते हैं। अब उसके ऊपर निर्भर करता है मसीह में आने के बाद वो कैसे इस समय का उपयोग कर, उपयोग करता है, क्योंकि मसीह का आना निकट निकट होता जा रहा है। क्योंकि मसीह के देह जाने नहीं पाई है। तुरंत और महत्वपूर्ण चीज जो है उसको पहले करना है, तुरंत और जो महत्वपूर्ण नहीं है उसको थोड़ा सा बाद में कर सकते हैं, तुरंत नहीं है और महत्वपूर्ण नहीं है उसको तो सबसे आखिरी में कर सकते हैं। तो उसको समझना पड़ेगा तुरंत क्या चीज है। परमेश्वर का वचन सबसे ज्यादा प्राथमिकता उनके जीवन में होना चाहिए। परमेश्वर की आत्मा के साथ संगति करना सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए। इसके लिए उनको समय को नियोजित करना सीखना पड़ेगा, क्योंकि समय निकलता जा रहा है। जितने साल आपकी जिंदगी के बीत चुके हैं उतने साल बीत चुके हैं। एक दिन में अगर छियासी हजार चार सौ सेकंड हैं, या अगर मिनट में कहें, अ, तिरालीस हजार दो सौ मिनट हैं, घंटे में कहें सात सौ बीस घंटे हैं एक महीने के, तो एक साल में कितने हो जाएँगे? जितनी उम्र बीत चुकी, कितने साल बीत चुके हैं, आपको हिसाब देना पड़ेगा, क्योंकि परमेश्वर का वचन इस प्रकार से बता रहा है। आपके पास टैलेंट है, नेचुरल टैलेंट आपके पास में, नैसर्गिक जो जन्म से कुछ योग्यताएँ आपको प्राप्त हुई हैं, क्या आप उसके द्वारा परमेश्वर के राज में आत्माओं को लेके आ रहे हैं? कुछ कौशल्य आपने धरती पर जाते रहते सीख लिए हैं। जब सीख लिया है, आपके पास गाड़ी हो गई है, गाड़ी को चलाना सीख लिया है, तो कितने उसके द्वारा क्या परमेश्वर के राज की बढ़ोतरी हो रही है? परमेश्वर ने आपको घर दिया है, परमेश्वर ने आपको गाड़ियां दी हैं, परमेश्वर ने आपको चीजें दी हैं। क्या वो जो कौशल्य आपको दिए हैं, इंस्ट्रूमेंट जो आप बजा रहे हैं, क्या परमेश्वर के राज में इस्तेमाल हो रहा है? जो आत्मिक वरदान है, प्रभु का वचन कह रहा है विश्वास करने वालों में चिन्ह होंगे, वे बीमारों पर हाथ धरेंगे और बीमार चंगे हो जाएँगे। तो कितने बार आप बाहर जाकर बीमारों पे हाथ धर रहे हैं और बीमार चंगे हो रहे हैं और आपको सुसमाचार सुनाने का मौका मिल रहा है। कितनी दुष्टात्माओं को निकाल रहे हैं, कितने लोग पवित्र आत्मा से भर चुके हैं।
क्योंकि बाइबल ऐसा कह रही है तो कौशल हमारे पास में है और धन संपत्ति हमारे पास में है, क्योंकि परमेश्वर ने हमको धन संपत्ति सौंपी है। जैसे मैंने बताया उदाहरण के लिए कहा, कोई भी एक ऐसा व्यक्ति नहीं है कि वो कहे कि मेरे पास एक भी रुपया नहीं है, हर किसी के पास में है। तो हर व्यक्ति अब जब जो धन संपत्ति जो हमको सौंपी गई है उसमें चार प्रकार की, क्योंकि हम कोई चीज़ को हम सिखा नहीं रहे, हम आपको जो थ्री प्रकार के टी हैं, टाइम को हम सिखा नहीं रहे, हम खाली रूपरेखा दे रहे हैं। टी फॉर टैलेंट है कौशल, हम केवल रूप देखा दे रहे हैं कि वो आत्मिक हैं, नैसर्गिक हैं और सीखा, सीखे हुए हैं। हम उनको पूरी तरह से सिखा नहीं रहे हैं, हम धन संपत्ति का सिर्फ रूप देखा दे रहे हैं। आगे की शिक्षाओं में आपको अलग-अलग कर ये सिखाया जाएगा। धन संपत्ति में क्या है कि हमारे पास जो धन संपत्ति है उसमें पहला फल आता है, उसमें दसवां भाग आता है। लोग ऐसा कहते हैं कि दसवां दे-, भाग देना पुरानी वाचा में लिखा हुआ है, पुरानी वाचा का भाग था। लेकिन जानकारी के लिए बता दूँ मैं आपको, पुरानी वाचा में ये बात लिखी है, लेकिन ये नहीं कह सकते हैं दसवां अंश दे, देना पुरानी वाचा से है, क्योंकि जब अब्राहम ने दसवां अंश दिया तो वो दसवां अंश उस समय में व्यवस्था नहीं आई थी, व्यवस्था से पहले अब्राहम आया था। इसके लिए पुरानी वाचा में तो लिखा है, व्यवस्था की जो पांच किताबें हैं उसमें लिखा है, लेकिन ये व्यवस्था के पहले से है। जब पुरानी वाचा में वो इतने विश्वास योग्य हुए कि दसवां भाग देते थे, नई वाचा में हमें ज्यादा आशीषें मिली हैं। मेरे वचन विश्वास के अनुसार जो मैंने वचन सीखा है, मुझे दसवां से ज्यादा निकालना चाहिए, क्योंकि मैं नई वाचा के व्यक्ति हूं। पहला फल निकालना है, दसवां भाग निकालना है, बार बार 90% से धन के बीज को बोना है ताकि उस पर मुझे बढ़ोतरी आए। क्योंकि जितना ज्यादा हम धन का बीज परमेश्वर के राज्य में बोएंगे उतना ज्यादा बढ़ोतरी हमारे पास में आती है। अर्थात गरीबी का श्राप टूटता जाता है और परमेश्वर का जो वचन कहता है कि धर्मी घर में बहुत धन रहता है, बाइबल कहती है नीति सूत्र में, नीति वचन में उसके पंद्रह अध्याय में उसके छह वचन लिखा है, धर्मी के घर में बहुत धन रहता है। अभी धर्मी कौन है? जो यीशु के लहू से धुल चुका है, जो यीशु में विश्वास करता है, वो धर्मी है, उसके घर में बहुत धन रहता है। अब जब मेरे घर में बहुत धन है और मैं अंगीकार कर रहा हूं यीशु के कंगाल हो जाने से मैं धनी हो गया हूं, यीशु के शापित बन जाने से मैं आशीषित हो गया। गलातियों तीन अध्याय तेरह वचन के अनुसार मैं आशीषित हूं। ग-, अ, दूसरा कुरिन्थियों आठ अध्याय नौ वचन के अनुसार मैं यीशु मसीह में धनी हूं। इफिसियों एक तीन के अनुसार मुझे परमेश्वर पिता ने प्रभु यीशु मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीष दी हैं। अब जब मैं कह तो रहा हूं मैं आशीषित हूं, मैं धनी हूं, मुझे कुछ घटी नहीं है, मेरे पास भरपूर से है, पर मैं परमेश्वर का बीज बो नहीं रहा हूं तो फसल नहीं आएगी।
प्रभु का वचन क्या कह रहा है? हम जब बार बार वचनों बीज को बोते रहेंगे, धन का बीज, तो फसल आती रहेगी। इसका मतलब वो वचन पूरा हो जाएगा कि हम यीशु मसीह में धनी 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 होते चले जाएँगे और हमारी फसल बढ़ती चली जाएगी। हम वो सब काम कर सकेंगे जिसे करने के लिए परमेश्वर ने हमको धरती पर रखा है। और फिर उसके बाद बाइबल कहती है गरीबों के लिए भी एक प्रकार का दान है। विशेष करके सेवक लोग ध्यान से सुने, जितने लोग सेवा कर रहे हैं, वैसे ये सबके लिए, हर एक विश्वास करने वाले के लिए, लेकिन कई बार हमने देखा है सेवक लोग ऐसा बोलते हैं, वो अपनी कलीसियाओं में दसवांश लाने के लिए कहते हैं, पर कई बार पासबान लोग दसवांश या सेवक लोग दसवांश नहीं देते हैं, लेकिन दसवांश सबके लिए है, चाहे वो पासबान हो, चाहे वो इवेंजलिस्ट हो, चाहे वो अपोस्टल हो, चाहे वो भविष्यद्वक्ता हो, चाहे वो टीचर हो, कोई भी सेवकाई आप कर रहे हैं, आप आराधक हैं, हर किसी व्यक्ति को अपनी धन संपत्ति में से वो भाग को लेके आना है और परमेश्वर उस पर फिर आशीष को देता है। आमीन। तो हम भंडारीपन के विषय को थोड़ा सा जान रहे हैं। भंडारी मालिक नहीं है, वो स्वामी नहीं है, वो सेवक है। उसे विश्वास योग्य निकलना है, उसे सब चीजें सौंप दी गई है। उसके जीवन की विश्वास की यात्रा में उसको इस बात में अपने आप को जांचना है, परखना है, सुधारना है कि मुझे विश्वास योग्यता में आगे बढ़ना है। आमीन। क्योंकि हम मालिक नहीं हैं, मालिक तो परमेश्वर है और वो मालिक बहुत जल्दी आने वाला है। इसी वजह से कलीसियाओं में इस प्रकार की शिक्षा को दिया जा रहा है ताकि जो विश्वासी लोग हैं, जो एक भंडारी हैं, वो एक भले भंडारी हो सकें। आमीन। फिर हम इस बात को देखते हैं कि भंडारी जो है उसे मालूम हो या ना मालूम, कहने का मतलब है एक विश्वासी को यह बात पता हो या ना पता हो कि मैं एक भंडारी हूं, लेकिन फिर भी वो भंडारी ही है। उदाहरण के लिए जैसे पहला कुरिन्थियों तीन अध्याय, पहला कुरिन्थियों छह अध्याय, पहला कुरिन्थियों बारह अध्याय, दूसरा कुरिन्थियों छह अध्याय कहते हैं क्या तुम नहीं जानते तुम पवित्र आत्मा का मंदिर हो? जैसे बहुत से मसीह के देखो मालूम नहीं है कि वो पवित्र आत्मा का मंदिर है। परमेश्वर का त्रिएकता का तीसरा व्यक्तित्व पवित्र आत्मा उनके अंदर में वास करता है। वैसे ही बहुत से विश्वासियों को ये मालूम नहीं है कि वो एक भंडारी हैं, वो भंडारी हैं। अब उनको ये चुनाव करना है, मैं भंडारी हूं पर मैं चुनाव कर सकता हूं कि मैं परमेश्वर के लिए एक भला भंडारी, एक अच्छा भंडारी बनने का मैं चुनाव कर सकता हूं। जितना ज़्यादा मैं समय का सदुपयोग करूंगा, अगर हम यीशु की सेवकाई में देखें, यीशु अपनी सेवकाई की जीवन में साढ़े तीन साल की सेवकाई के समय को देखें, बाइबल कहती है यीशु तड़के उठकर भोर से पहले भीड़ से अलग होकर एक सुनसान जगह पर जाकर, पहाड़ों पर जाकर अलग प्रार्थना किया करता था। प्रार्थना एक शब्द है जिसका नाम परमेश्वर से बातचीत किया करता, बड़े संगति करता था, क्योंकि वो परमेश्वर में से आया था। उस समय वो धरती पर मनुष्य के रूप में था, तो अपने परमेश्वर पिता से वो लगातार संगति करता था। पहला काम हमारा क्या है? प्रभु के साथ समय को बिताना। दूसरा हमारा है अपने परिवार को संभालना। तीसरे नंबर पर सेवकाई आती है। इस क्रम को, ऑर्डर को ब्रेक मत कीजिए, तोड़िए मत। पहला परमेश्वर को रखिए, फिर आपका परिवार है, और फिर आपकी सेवकाई में जाना है। कई बार सेवक घरों में देखा जाता है सेवकाई को ज़्यादा ध्यान देने की वजह से परिवार का संतुलन बिगड़ जाता है और परमेश्वर के संग समय नहीं होता है, और कुछ भी मिश्रित गॉस्पेल जो होता है या जो दूषित गॉस्पेल होता है उसको वो निकालने लगते हैं। वो समझ नहीं पाते हैं नई वाचा क्या है, पुरानी वाचा क्या है। जब मैं बात कर रहा हूँ इस धरती पर, जब मैं खड़ा होता हूँ, जैसे अभी जब मैं बोल रहा हूँ, तो मैं दो प्रकार के व्यक्ति से बार बार बात करता हूं। या तो वो परमेश्वर की सृष्टि है, या वो सृष्टि जो थी अब प्रभु के पास आकर यीशु की देह बन गई है। एक ही समय में एक व्यक्ति दो प्रकार का नहीं हो सकता है कि मैं शरद कुमार अग्रवाल परमेश्वर की सृष्टि भी हूं और परमेश्वर की देह भी हूं। नहीं, मैं सृष्टि था, अब मैं मसीह की देह बन चुका हूं। अब जब मसीह की देह बन चुका हूं तो मसीह को मुझ में बढ़ना चाहिए, मसीह की बातें मुझ में बढ़नी चाहिए, मसीह के वचन के अनुसार मेरी सेवकाई होनी चाहिए। और जब मैं एक अन्य जाति के पास में जाऊंगा, उसको सबसे पहले मैं सुसमाचार सुनाऊंगा, क्योंकि वो अभी किसी भी आशीष के लिए अप्लीकेबल नहीं है वो, क्योंकि जब तक वो उद्धार की छाप को ना ले ले, पवित्र आत्मा की छाप को ना ले ले, उसका उद्धार ना हो जाए, यीशु के लहू से ना धुल जाए, तब तक वो परमेश्वर की आशीषों का सही रीति से वारिस नहीं हो सकेगा। लेकिन मसीह के देह वारिस हो चुकी है। इसलिए मैं हमेशा ध्यान देता हूं, जब मैं बात कर रहा हूं दो प्रकार के व्यक्तियों से बार बार कर रहा हूं। एक मसीह की देह है जो पहले परमेश्वर की सृष्टि थी। यस, हम परमेश्वर के बनाए हुए हैं, लेकिन अब मैं मसीह की देह परमेश्वर का बेटा बन चुका हूं, तो मुझे उसके वचनों को मानना है, केवल सुनना नहीं है। क्योंकि प्रभु का वचन कह रहा है याकूब में, केवल वचन के सुनने वाले नहीं जो अपने आप को धोखा देते हैं। अगर मैंने वचन को सुन लिया और मानता नहीं हूं तो मैं खुद को धोखा दे रहा हूं।
और बाइबल के हिसाब से क्या है, कोई अगर आके मुझे धोखा दे, मुझे फंसाए, तो मुझे बचाने के लिए परमेश्वर है, बचा सकता है। लोग खड़े हो जाएँगे मेरी सहायता के लिए, लेकिन अगर मैं खुद को ही धोखा दे रहा हूँ तो फिर मुझे कौन बचाने के लिए आएगा? इसलिए मुझे परमेश्वर के वचन को सुनना है, समझना है, उसको अपने जीवन में लागू करना है, क्योंकि मसीह का आना निकट निकट होता जा रहा है। क्योंकि मैं मालिक नहीं हूं, मैं एक भंडारी हूं, मुझे कुछ चीज सौंपी गई है, दी गई है, और मुझे एक दिन अपने मालिक को, अपने स्वामी को हिसाब देना है, क्योंकि समय का बनाने वाला मेरे संग संग है, जिसने नैसर्गिक, आत्मिक, सीखने वाले दान दिए हैं, वो हमारे संग है। जिसने धन संपत्ति बनाई है, दी है, सोना चांदी उसका है, सब कुछ उसका है, वो, वो हमारे संग संग है, वो आने वाला है। तो मुझे इन सब चीजों में क्या होना है, विश्वास योग निकलना है, ताकि जितनी मेरे पास धन संपत्ति है उससे मैं परमेश्वर की महिमा करने पाऊं। जो जो मेरे पास दान है, चाहे वो आत्मिक हो, चाहे वो नैसर्गिक हो, स्वाभाविक हो, या चाहे वो मैंने सीखे हुए हों। उदाहरण के लिए मैंने टू व्हीलर को आज से कुछ साल पहले चलाना सीखा, वो भी नॉन गियर वाली एक्टिवा को। जितने बार सड़क से निकल रहे हैं, हमारी गाड़ी का मतलब क्या है, एक सीट पीछे खाली है, हम लोगों को बैठा सकते हैं, उनको अपने रास्ते तक, हम भले उनके स्थान तक ना छोड़ के आए, डेस्टिनी तक उनकी, लेकिन जो हम जिस रास्ते से गुजर रहे हैं वहां तक हम बैठा सकते हैं, और उसी समय में हमको सुसमाचार देने का मौका मिल रहा है। क्योंकि लोग अपने हृदय खोलते हैं, पूछते हैं कि आप क्या करते हैं, वगैरह वगैरह बातें होती हैं, फ़ोन नंबर शेयर्स होते हैं, हम अपने घर पे इनवाइट कर सकते हैं, और सुसमाचार के लिए मार्ग बन रहा है। जो कुछ मेरे पास है, क्या आपका घर प्रार्थना का घर है? क्या आपके प्रार्थना घर में कोई भी व्यक्ति आ सकता है? आप लोगों को आमंत्रित दे रहे हैं, तो ये सब इसलिए बताया जा रहा है ताकि जो आपको चीजें दी गई हैं आप उसका परमेश्वर के राज में इस्तेमाल कर सकें। क्योंकि परमेश्वर का वचन कह रहा है, परमेश्वर का राज खाना पीना नहीं है, परमेश्वर का राज धार्मिकता है, मेल मिलाप है, और वो आनंद है जो पवित्र आत्मा से होता है। परमेश्वर का राज बातों में नहीं है, सामर्थ्य में है। आपको करना पड़ेगा कुछ, केवल बोलने से काम नहीं होगा। परमेश्वर भाई का राज जो है उद्धार पाने वालों के लिए परमेश्वर की सामर्थ्य है। विशेष करके परमेश्वर के सेवक लोग नीति वचन के अनुसार, उनतीस अध्याय के अनुसार, अठारह वचन के अनुसार, जहां दर्शन की बात नहीं होती वहां लोग निरंकुश हो जाते हैं।
बाइबल कह रही है अगर आपके पास परमेश्वर का दर्शन है, इंग्लिश में कहते हैं विजन है, तो गॉड्स का प्रोविजन आता है और मिशन हमारा चलता रहता है। तो इस प्रकार से ये है कि आपको परमेश्वर ने समय दिया है, आपको परमेश्वर ने कौशल्य दिए हैं, आपको परमेश्वर धन संपत्ति दी है। आप परमेश्वर के राज से दर्शन को प्राप्त करें वचनों के अनुसार में परमेश्वर ने कार्य करते रहें और परमेश्वर आपकी इस आशीष को बढ़ाता रहेगा, मल्टीप्लाई करता रहेगा और आपको कभी भी किसी भली वस्तु घटी नहीं होने आएगा। हम धन्यवाद देते हैं कि आप ऑनलाइन biblestudy में जुड़े हैं। परमेश्वर आप सबको आशीष दे।